Hello friends friends assistant professor Yashvir Gupta. आज जो हम डेफिनेशन डिस्कस करने जा रहे हैं वो है land owner. Punjab land revenue act 1887 के अंडर ये सेक्शन थ्री सब सेक्शन टू में ये डेफिनेशन प्रोवाइड की गई है। इस डेफिनेशन के अंदर जाने से पहले फर्स्ट थिंग जो हमें क्लियर करनी चाहिए वो ये है कि land owner और ओनर ऑफ अ लैंड दोनों में क्या है डिफरेंस है, ये दोनों डिफरेंट है। फर्स्ट थिंग, जो owner of a land word है वो किसके साथ डील कर रहा है, वो ओनरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से है कि जो इंसान वहाँ पे ओनर है, और जो land owner है, land owner land revenue के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया हुआ है। नो डाउट कि जो land owner जो, land owner जो वर्ड है वो ओनर ऑफ लैंड को इंक्लूड करेगा। land owner जो है वो ओनर ऑफ लैंड को इंक्लूड करेगा, बट इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग और भी बहुत सारे पर्सन्स हैं जो इसमें इंक्लूड हो सकते हैं जो कि एग्जैक्टली ओनरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से ओनर नहीं है। इसकी डेफिनेशन जो है वो मैं रीड करके सुनाता हूं आपको। सेक्शन थ्री सबसेक्शन टू में प्रोवाइड की हुई है land owner. Land owner does not include a tenant और assignee of land revenue. Starting में जो इन्होंने प्रोवाइड किया है वो बताया गया है कि क्या इंक्लूड नहीं कर रहा land owner, किस किस को इंक्लूड नहीं कर रहा। First thing tenant, second assignee of land revenue. अब जो टेनेंट की डेफिनेशन है वो section four sub section five Punjab tenancy act के अंदर प्रोवाइड की गई है। और जो assignee of land revenue word है, assignee of land revenue, assignee of land revenue क्या होते हैं, जिनको लैंड रेवेन्यू गवर्नमेंट ने ग्रांट किया गया है। ग्रांट किया गया है, इसका मतलब क्या है कि जैसे पुराने ये एक्ट है 1887 का, उस टाइमिंग में इंग्लिश लोग यहाँ पे थे और होता क्या था कि किसी भी इंसान ने कोई एक अच्छा काम कर दिया, या फिर जैसे अभी मिलिट्री में किसी को परमवीर चक्र, वीर चक्र मिल रहे हैं, उन्होंने कोई अच्छा काम किया, तो उनको भी क्या हो सकता है कि एक बहुत बड़ी ज़मीन का टुकड़े का कह दिया जाएगा कि हाँ जी ये वाली ज़मीन है, इसका लैंड रेवेन्यू आपको असाइन किया जाता है, आपको सौंपा जाता है, वो लैंड रेवेन्यू उनको मिल जाएगा। या फिर इसमें थोड़ा सा मुआफ़ी वाला वर्ड भी आ जाता है। मुआफ़ी में क्या आता है कि अगर कोई एक पर्सन है, उसको छोटे से उसका ज़मीन का टुकड़ा है, तो उसमें उसका जो लैंड रेवेन्यू उसको माफ़ कर दिया जाता है, he need not to pay that land revenue. So ये दोनों चीज़ जो है वो किसके अंडर आ गई, असाइनी ऑफ लैंड रेवेन्यू के अंडर आ चुकी हैं। ओके, अब इसके बाद इस डेफिनेशन में हम आगे बढ़ते हैं तो उसमें क्या लिखा हुआ है कि डज इंक्लूड। फर्स्ट वाला क्या था पोर्शन उन्होंने कि कौन कौन सी चीज़ जो है, दो पर्सन हो गए टेनेंट और असाइनी ऑफ लैंड रेवेन्यू, ये दोनों क्या है, land owner नहीं है। अब land owner कौन कौन से हैं, But does include a person to whom a holding has been transferred or an estate or holding has been let in form under this act for the recovery of an arrear of land revenue or of a sum recoverable as such an arrear. अब इसमें क्या प्रोवाइड किया गया है कि <clears throat> कोई भी ऐसा पर्सन जिसको होल्डिंग या फिर एस्टेट ट्रांसफ़र की गई हुई है, कई बार क्या होता है कि कोई एक पर्टिकुलर पर्सन है, उसने क्या land revenue पे नहीं किया, काफ़ी टाइम तक जब लैंड रेवेन्यू के एरियर्स इकट्ठे हो गए तो उसकी जो लैंड है वो कलेक्टर के ऑर्डर्स के साथ क्या होता है, उसे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है किसी और पर्सन को, और वो जिस पर्सन को ट्रांसफ़र की गई है वो लैंड, वो क्या करेगा, उसका लैंड रेवेन्यू पे करेगा। अब लैंड रेवेन्यू के पर्पस से यहाँ पर उस पर्पस के लिए उसे क्या मान लिया जाएगा, land owner मान लिया जाएगा। अब लास्ट में इसमें क्या प्रोवाइड किया गया इस डेफिनेशन में, and every other person not herein before in this clause mentioned who is in possession of an estate or any share or portion thereof or in the enjoyment of any part of the profits of an estate. अब इसमें क्या प्रोवाइड किया गया है कि कोई भी ऐसा पर्सन जो कि इस ज़मीन का, जो कि इस ज़मीन का मालिक नहीं है, लेकिन वो उसमें क्या है, पोजेशन में है, उसमें क्या है, उस ज़मीन के पोजेशन में है, और जो ऊपर वाले पर्सन प्रोवाइड किए गए हैं जैसे tenant, assign of land revenue, तो उनमें से कोई भी पर्सन वो नहीं है, तो वो क्या है, उसे भी इस, इस एक्ट के पर्पस के लिए क्या किया जाएगा, डीम किया जाएगा, माना जाएगा कि वो land owner है। अब इसके लिए एग्जाम्पल्स लेते हैं, जैसे मोर्टगेजी या फिर कोई ऐसी विडो जिसे लाइफ टाइम के लिए लाइफ इंटरेस्ट मिला है अपने हस्बैंड की या किसी और प्रॉपर्टी में से, तो ये दो एग्जाम्पल्स हो जाएँगे। अब एक केस है Tekan Singh and others versus Ganeshi का, 1962 का केस है। अब इसमें भी सेम चीज़ ही हेल्ड की हुई थी कि अगर कोई लेसी है जो मोर्टगेजी है वो क्या है, land owner हो सकता है। लास्ट वाले पोर्शन में प्रोवाइड क्या किया गया है कि कोई भी एक पर्सन जो किसी भी प्रॉपर्टी के पोजेशन में है या फिर उसके इंजॉयमेंट में है, मीनिंग there bye कि उसके किसी पार्ट को इंजॉय कर रहा है, लेकिन वो पर्सन क्या है, वो पर्सन क्या है, ऊपर वाले पर्सन में से नहीं आ रहा। ऊपर वाले पर्सन जो प्रोवाइड किए थे वही tenant, assignee of land revenue और अदर्स, ठीक है जी। अब हम चेक करें क्या मोर्टगेजी उनमें आता है, क्या मोर्टगेजी टेनेंट है? नहीं, मोर्टगेजी टेनेंट नहीं है। ये डायरेक्टली प्रोवाइड किया है, किया गया है Punjab tenancy act section 4 subsection 5 में उसकी डेफिनेशन दी हुई है टेनेंट की कि मोर्टगेजी टेनेंट नहीं है। क्या वो असाइनी ऑफ लैंड रेवेन्यू है? नहीं। क्या वो किसी और पर्सन में फॉल कर रहा है? नहीं। तो that means जो यहाँ पर मोर्टगेजी है वो क्या हो सकता है जी, land owner हो सकता है, लेकिन किस पॉइंट ऑफ व्यू से, सिर्फ और सिर्फ Land Revenue Act 1887 के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है जी, thanks.